So hey guys welcome back to my YouTube channel BTECH YouTuber channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जो है बहुत सारे Repairing टूल यहाँ पर लेके आ गया हूँ, जो अलग अलग टाइप के हैं और अलग अलग तरीके से यहाँ पे काम करते हैं और Repairing को काफ़ी ज़्यादा आसान बना सकते हैं। तो क्या है वो टूल्स और किस तरीके के से जो है उनका यहाँ पर उपयोग किया जाता है, वो सारा कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो जो भी बंदा मेरे चैनल पे है वो फटाफट से जो है यहाँ पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को एक लाइक they दे। तो हम बढ़िया से यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काफ़ी जो पतला और काफ़ी जो पोर्टेबल यहाँ पे Soldering iron है, काफ़ी जो अच्छा ये आयरन होता है। लेकिन इस आयरन की जो है एक प्रॉब्लम ये रहती है कि ये यहाँ के बजाय यहाँ ज़्यादा गर्म होता है, क्योंकि जो ये जो आयरन होता है वो काफ़ी ज़्यादा सस्ता होता है, इसलिए नॉर्मल पर्पज़ के लिए इसका जो उपयोग हम कर सकते हैं। तो नॉर्मली जो कम Repairing करते हैं और जिनको Soldering iron कम यूज़ में लाना रहता है वो लोग इस कहिए का उपयोग करते हैं, लेकिन ये काफ़ी जल्दी जल्दी जो है ख़राब हो जाता है। और इसकी जो बीट भी है वो काफ़ी पतली होती है, तो यहाँ पे जो है बीट भी जल्दी यहाँ पे ख़राब हो जाती है। बट अगर नॉर्मल पर्पज़ के लिए आपको अगर यूज़ करना है, नॉर्मल Repairing आप करते हैं, या फिर कहीं पे भी आपको जो है कम यहाँ पे लाइट वेट कहिए का अगर इस्तेमाल करना है और यहाँ पे सस्ता कहिए चाहिए तो आप इस कहिए का उपयोग कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो है इसमें जो है सामने से बीट लगती है और आप ऐसे वापस से निकाल के इसका बीट चेंज कर सकते हैं और डाल सकते हैं। मैं बीट भी दिखा देता हूँ आपको कि किस तरीके से जो है यहाँ पे इसकी बीट आती है। ये आप देख सकते हैं इसकी बीट कुछ इस तरीके से यहाँ पे आती है और बीट भी लाइट वेट है, Oswal कंपनी की ये बीट है। अगर कभी बीट ख़राब हो जाती है तो आप ले सकते हैं। ये Soldering iron 25 वाट का होता है और लगभग इसमें वन मीटर की लीड यहाँ पे मिलती है। और सेकंड हम बात करेंगे इस Soldering iron की, तो ये Siron कंपनी का है। आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है ये पुराना हो चुका है पर फिर भी चल रहा है। इसमें बस हमने बीट बदली है, क्योंकि जो है ये जो कहिया होता है इसका सर्विस बहुत अच्छा होता है और पोर्टेबल भी होता है, लाइट वेट भी होता है। साथ में जो इसकी बीट होती है उसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि हम जो कहिए का इस्तेमाल कर रहे हैं वो Siron कंपनी का है और बीट भी हमें इसमें Siron कंपनी की इस्तेमाल करनी पड़ेगी, तभी जो है इस कहिए की सर्विस होगी। अगर आप इसमें हल्की बीट इस्तेमाल करते हैं या फिर आप इस इसकी जो बीट है उसको प्रॉपर से नहीं लगाते तो यहाँ पर जो है ये कहिया ख़राब हो जाएगा, क्योंकि जो कॉयल गर्म होती है उसको प्रॉपर यहाँ पे हीट को जो ट्रांसपोर्ट करने के लिए यहाँ पे बीट भी आपको अच्छे से लगानी पड़ती है। तो गाइस मैं आपको इस कहिए का बीट भी दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इस कहिए की बीट और इस कहिए की बीट में डिफरेंस यहाँ पे होता है। ये जो कहिया है सस्ता है और ये काफ़ी महंगा आता है, तो इसकी जो डिफरेंस है वो मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये Siron कंपनी की ओरिजिनल जो है बीट है यहाँ पर। और ये आप बीट देखिए, इसमें जो डिफरेंस आप देखेंगे कि जो यहाँ पर मेटल की थिकनेस है, मेटल की जो चौड़ाई है, जो मोटाई है मेटल की, गेज जो है वो बहुत यहाँ पे डिफरेंट है। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे जो है इसकी बीट होती है और इसकी बीट जो है काफ़ी मोटी होती है। इस वजह से जो है यहाँ पे आयरन काफ़ी सर्विस दे देता है, लेकिन हल्की बीट पे जो आयरन सर्विस नहीं देता। तो कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पर ये दोनों नॉर्मल पर्पस के आयरन है, जो 25 वाट में नॉर्मल Repairing के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अगर काफ़ी ज़्यादा मोटा यहाँ पे सोल्डर होगा अपना पीसीबी पे तो आपको जो है यहाँ 25 वाट से ऊपर का कहिया चाहिए रहेगा। तो उसके लिए जो है सबसे ज़्यादा नॉर्मल पर्पस में ये वाला जो कहिया आता है, इसको काफ़ी पुराने टाइम से यूज़ किया जा रहा है। काफ़ी अच्छा जो है कहिया होता है, क्योंकि इसमें मेटल क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। बट आजकल जो इसकी कॉयलें आ रही है वो इतनी अच्छी नहीं आ रही। तो कई बार ऐसा होता है कि हम अगर इसका जो बॉडी है और इसका जो कॉयल है उसको काफ़ी अच्छे से अगर यहाँ पे होल्ड नहीं करते हैं या फिर अच्छे से टाइट नहीं कसते तो यहाँ पे जो है कॉयल कम ही टाइम में जो है ख़राब हो जाती है। और इस कहिए में एक दिक्कत ये रहती है कि अब जैसे अगर प्रेशर डाल के जो है यहाँ पर किसी लैग को सीधा कर रहे हैं और उसको निकाल रहे हैं पीसीबी से तो यहाँ पर जो है ये बीट तिरछी हो जाती है और कभी कभी यहाँ पे बीट टूट भी जाती है, क्योंकि आजकल जो है बीट की क्वालिटी इन इन कईयों की इतनी अच्छी नहीं आ रही है। अब मोटे से मोटा बीट भी आप इसमें डालोगे तो ज़्यादा टाइम तक नहीं चलेगा। बट फिर भी अगर आपको जो है नॉर्मल पर्पस में यूज़ करना तो ये कहिया अच्छा रहता है और अच्छा टेम्परेचर ये प्रोवाइड कराया करता है। और जो इसमें जो वाटेज है वो भी ज़्यादा रहते हैं, लगभग ये 25 वाट के कहिया होते हैं तो ये 35 वाट पे आता है, तो इनसे ज़्यादा ही गर्म होता है ये। और इनका जो यहाँ पे टेम्परेचर एरिया है वो ज़्यादा है, तो थोड़ा सा कॉइल की सर्विस अच्छी मिल जाती है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे कहिया होता है। और ये नॉर्मल कहिया आप इसमें जितनी लंबी लीड डालना चाहें डाल सकते हैं। यहाँ से खुल जाता है, पीछे आप देखेंगे यहाँ पे कनेक्शन होते हैं सीधे सीधे यहाँ पे, तो हमने यहाँ पे नॉर्मल कनेक्शन कर लिया है। बट ये है कि ये जो कहिया है आप प्लास्टिक में ना लें, क्योंकि प्लास्टिक का जो एरिया है काला होता है और ये हीट के साथ काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो अगर आपको ये कहिया लेना है तो आप इसको पटिया में लें। यहाँ पे जो है वुडन शेप में इसका डिज़ाइन होता है, एक वुडन वाला भी था लेकिन वो अभी मिल नहीं रहा है। तो यहाँ पर जो है पूरा लकड़ी वाला रहता है, उसको ले लो। उसमें क्या है टेम्परेचर इतना ज़्यादा यहाँ पे नहीं आता है, क्योंकि काला जो कलर होता है और काले जो मेटल होते हैं या फिर काले जो प्लास्टिक होते हैं वो हीट के जो है कंडक्टर होते हैं। जिस तरीके से मैंने पिछले वीडियो में आईसी का जो है यहाँ पे बताया था कि आईसी काली क्यों होती है, क्योंकि वहाँ पे हीट की जो है कंडक्टिविटी बढ़ाई जाती है ब्लैक कार्बन को डाल के। उसी तरीके से यहाँ पे जो है काला प्लास्टिक अगर होगा तो आपको गर्मी यहाँ पे ज़्यादा लगेगी और आपका हाथ भी काफ़ी गर्म हो जाएगा। तो ये इस कहिए का डेटा डिसएडवांटेज होता है। तो कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पे ये कहिया काम करता है। पर ठीक है, नॉर्मल पर्पज़ के लिए बढ़िया होता है, कोई दिक्कत नहीं आती इतनी। और ये कहिया सबसे बेस्ट कहिया मैं तो ये मानता हूँ। मतलब अगर आप बहुत माइक्रो Repairing कर रहे हैं या फिर आपको मोबाइल वगैरह का ज़्यादा काम रहता है या फिर आपको जो है टेम्परेचर की अलग अलग नीड रहती है। कहीं पे आपको बहुत ज़्यादा गर्म चाहिए, कहीं पे आपको ज़्यादा नॉर्मल टेम्परेचर पे भी चाहिए। तो ये जो है एडजस्टेबल टेम्परेचर के साथ आता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए यहाँ पे जो है ये साठ वाट का कैया होता है और ये वन स्टॉप कंपनी का है। काफ़ी अच्छा जो है चला है ये। इसका एक ही एक कैया मैंने पहले भी यूज़ किया था, काफ़ी टाइम तक वो चला, बट वो जो है यहाँ से टूट गया था काफ़ी टाइम यूज़ करने के बाद इधर कहीं से। तो हमने यहाँ पे दूसरा कैया मंगवाया। तो इसका जो है यहाँ पर टेम्परेचर सेट करने वाला नॉब है, तो आप जैसा चाहे वैसा टेम्परेचर यहाँ पे सेट कर सकते हैं। और इसकी जो बीट है वो इसके साथ भी मिलती है, अलग से भी मिल जाती है। तो आप इसमें अलग अलग डिज़ाइन की डिफरेंट डिफरेंट बीट जो आती है मार्केट में वो ले सकते हैं। और जैसा पर्पस है आपको यूज़ करने का, चाहे आपको यहाँ पे माइक्रो Repairing करनी है तो आप इस तरीके से पॉइंट वाला कैया ले लीजिए, जंपर वगैरह डालना है तो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग अलग तरीके की यहाँ पे इसकी बीट आती है, जैसी आपको चाहिए, मोटी पतली आड़ी तिरछी जैसी चाहिए वैसी यहाँ पे मिल जाएगी। और आपको इसको लगाने में भी कोई ज़्यादा यहाँ पे टाइम नहीं लगने वाला है। काफ़ी ज़्यादा ईजी वे में जो है आप इसका जो है चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आपको खोलना रहता है सिंपली, इस तरीके से ये खुल जाती है। मैं आपको पूरा खोल के दिखा देता हूँ। ये ऐसे खुल जाती है, ये बीट है, उठा के दूसरी वाली बीट वापस डालनी है, इसको वापस लगाना है इस तरीके से और यहाँ पर टाइट कर देना है। तो गाइस जो है इस कहिए का मेरे को एक चीज़ समझ में नहीं आया, अगर आपको पता हो तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हैं। इस कहिए की जो कॉइल है वो बिल्कुल ढीली लगी रहती है अंदर, लेकिन जो है ये कहिया बहुत अच्छे से काम करता है और बहुत अच्छा टेम्परेचर यहाँ प्रोवाइड कराया जाता है। मेरे को समझ में नहीं आता कि ये कैसे काम करता है। तो अगर आपको पता हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि ये कहिया जो है अगर आपने कभी चलाया हो तो ये कहिया जो है किस तरीके से यहाँ पे काम करता है। सो काफ़ी अच्छा कहिया है ये। तो अगर आपको इस तरीके का कहिया चाहिए तो आप जो है यहाँ पे बाय कर सकते हैं। अच्छा कहिया, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होती है। और ये तो नॉर्मल पंप है, आप जान सकते हैं कि ये जो जानते ही होंगे वैसे कि ये जो पंप है वो किस चीज़ के लिए इस्तेमाल होता है। ये पंप जो है पीसीबी का टाँके ओपन करने के लिए इस्तेमाल होता है, जहाँ पे जो है मल्टीपल टाँके होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरे पास एक पूरा पीसीबी है, तो आपको एक साथ जो है यहाँ पे पूरी आईसी निकालनी है। यहाँ पे आईसी तो क्योंकि एक एक टांग खोलने से उठेगी नहीं, तो यहाँ पर जो है इस तरीके से Soldering iron को गर्म करके यहाँ पे पंप मारा जाता है, तो ये जो रांगा लगा हुआ है ये निकल जाता है पूरा। तो यहाँ पे ये ओसवाल का पंप है। आजकल तो बहुत थर्ड क्लास पंप आने लगे, फिर भी मैं आपको बताने के लिए यहाँ पर एक पंप रखा था, क्योंकि अगर मैं इसका रिव्यू करूँगा तो आपको मैं इसको भी समझा पाऊँगा। तो पंप जो है आजकल बहुत नॉर्मल आ गए हैं, बहुत जल्दी ख़राब होते हैं। ओसवाल कंपनी का पंप भी साला ढंग से नहीं टिकता। तो अगर आपको कुछ पता है पंप के बारे में अच्छा पंप कहीं पे आता हो। मैंने तो बहुत सारे ट्राई कर चुके हैं ऑलरेडी। तो मैंने Siron का भी एक पंप लाया था, वो भी ख़राब ही हो गया। तो पंप जो है आजकल ज़्यादा चल नहीं रहा, लेकिन कभी कभी इनका जो ज़रूरत ज़्यादा पड़ जाता है, जैसे मोटे रांगे हों और जहाँ पे आप जो है Soldering wig का यूज़ नहीं कर पाते, वहाँ पर बहुत ज़्यादा रांगा हो जाता है। Soldering wig जो है काफ़ी लंबी लेनी पड़ती है, तो वहाँ पे जो है ये पंप का यूज़ करना पड़ता है। तो जैसे कि टीवीयों की ई एच टी है, है ना, ई एच टी आप जानते होंगे, जो एक्स्ट्रा हाई टेंशन का जो बोर्ड होता है, और जो सी आर टी टीवी के बोर्ड होते हैं उसमें ई एच टी लगी होती है, तो उसको निकालने के लिए जो है यहाँ पे इस तरीके के पंप का उपयोग किया जाता है। तो इसको ले सकते हैं अगर नॉर्मल पर्पज़ के लिए चाहिए तो। बाकी इसमें बहुत ज़्यादा काम करेंगे तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं, मैं खोल के दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर जो है पूरा रांगा आके जम जाता है और जो इसकी जो पिस्टन होती है वो जो है घिस जाती है और इस वजह से जो है यहाँ पे हवा खींचना बंद कर देता है। इस वजह से रांगा चढ़ता नहीं है ऊपर अच्छे से और जो है आप इतना अच्छे से क्लीन नहीं कर पाएंगे फिर। तो चलिए इस टाइप से ये यहाँ पे डिवाइस होता है। और सबसे अच्छा जो है ये है यहाँ पे, इसको बोला जाता है कि ये जो है आपका इलेक्ट्रिक पंप है, मतलब ये कहिया की तरह भी काम करता है और साथ में जो है ये Soldering जो सोल्डर है अपना, सॉरी जो सोल्डर है उसको भी जो है खींच लेता है गर्म करते साथ। तो आपको जो है जैसे कि मैं यहाँ पे पीसीबी खोल रहा हूँ तो मैं एक पंप लगाऊंगा, फिर मैं ऐसे कहिया लगाऊंगा, तो यहाँ पे कहिया लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सीधे अपन ने ऐसे रखा, सीधे अपन ने पीसीबी रखी और यहाँ पे ऐसे टांग पे रखा इसके और सीधे जो है इसको ऐसा किया, ऐसे लॉक किया, ऐसे लॉक करने के बाद जो है इसको छोड़ दिया ऐसा। तो कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पे ये वाला पंप काम करता है। बट एक चीज़ सारे पंपों में तो ये प्रॉब्लम आ ही रही है कि जो है ये जो पंप है ना ये होल्ड नहीं हो पा रहा, जैसे कि इसमें भी ये प्रॉब्लम है, ये देखिए ये छोड़ दे रहा है। तो ये भी काफ़ी टाइम जो है इतना यूज़ नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। तो आप देख लीजिएगा कि आपको कौन सा पंप लेना है। इस तरीके से ये पंप होता है और ये जो है यहाँ पे कॉइल होती है इसकी, यहाँ से हीट होता है और यहाँ पर एक होल होता है जो कि पैक हो गया अभी। अब जिसे गर्म करेंगे तो ये वापस खुल जाएगा एयर इनटेक के साथ। तो इस तरीके से यहाँ पे होता है। और कोई जो है इसकी कोई ख़ास कंपनी नहीं है, लोकल ही माल है। तो अगर आपको कोई ब्रांडेड मिल रहा है कंपनी से या फिर आपको नॉलेज है इस टाइप का तो आप यहाँ पे ले सकते हैं। ठीक टूल है, लेकिन यही कहानी है कि आजकल जो टूल्स बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं आ रहे हैं मार्केट में। सो गाइस इसके बाद जो है हमारा ये टिनिंग टूल है। अब ये जो टूल है ये किसके लिए काम आता है वो मैं आपको बताता हूँ। मैं उस टाइम जो है इस कहिया को गर्म नहीं किया था, अभी ये गर्म है, आप देख सकते हैं। हल्की सी जो है यहाँ पे ब्लिंकिंग लग रही है आपको, लेकिन आंखों से देखने पे ऐसा नहीं लगता, कैमरा शायद देख ले रहा है। तो यहाँ पे जो है इंडिकेटर ब्लिंकिंग होती है, मैं थोड़ा सा लाइट आपको ऑफ करके बताता हूँ जो इंडिकेटर है उसका किस तरीके से इस कहिए का जलता है।
तो ये देखिए आप इस तरीके से जो है यहाँ पे इंडिकेटर आ रहा है। और होता क्या है, ये जो टिनिंग डिवाइस है, इस जब आपके कहिए की बीट में ये मतलब यहाँ पे जो है कार्बन जम जाता है, काला काला सा हो जाता है, तो ये रांगा उठाना बंद कर देता है। तो अपन को क्या करना है, सिंपली इस टिनिंग डिवाइस पे ऐसे डालने के बाद जो यहाँ इसे अजीब सी महक आएगी, ये इस तरीके से, और ये चमकने लगेगा। तो गाइस आप देख सकते हैं ये जो है अब यहाँ पे चमकने लगा। तो ऐसे में फिर आप क्या है इस पर रांगा चढ़ाएंगे तो जो आपका कार्बन का प्रॉब्लम आ रहा था, मतलब जो अपनी जो बीट है वो यहाँ पे जो है काली हो गई थी, वो यहाँ पे एकदम चमकने लगेगी और रांगा उठाना चालू कर देगी वापस से। तो कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पे ये टिनिंग डिवाइस काम करता है। मैं थोड़ा सा इसको दिखा देता हूँ, इस तरीके से यहाँ पे होता है। इसकी लेबल लेबल वगैरह तो शायद यहाँ पे मिट गई है सब कुछ, ये कंपनी वगैरह मेरे को भी याद नहीं किस कंपनी का है। लेकिन आप आपको अगर जैसे बार बार घिसना पड़ता है बीट को तो आप उससे बच सकते हैं अगर इस तरीके का आप टिनिंग डिवाइस यहाँ पे ले लें, टिनिंग मटेरियल यहाँ पे ले लें। तो इस तरीके से जो है ये काम करता है। और ये तो आप जानते ही होंगे, ये जो है हमारा पेस्ट है जो कि Soldering paste है। और इसको यहाँ से ऐसे, ये काफ़ी ज़्यादा जो है ख़त्म हो गया है, ऐसे उंगली डाल के दबानी पड़ रही, नहीं तो इजीली दब जाता था। ऐसे दबाएंगे तो ये सामने से निकलेगा। अच्छी क्वालिटी का पेस्ट होता है ये, जो लोकल पेस्ट होता है ये तो सबसे आपका घटिया पेस्ट होता है। मतलब इसमें जो है पीठ पे कार्बन बहुत ज़्यादा आने लगी है आजकल। क्विक फिक्स कंपनी का है ये, लेकिन नॉर्मल अगर आपको सस्ता चाहिए, ऐसे ही काम करना है तो चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें जैसे आपको नॉर्मल सस्ते पीसीबी में काम कर रहे हैं, एलईडी वगैरह छोड़ के, जहाँ पे आपको कार्बन की प्रॉब्लम नहीं चाहिए, है ना, वहाँ पे तो ये दिक्कत करेगा। लेकिन जहाँ पे कार्बन की प्रॉब्लम चल जाता है काम, घिस वगैरह के मतलब पेट्रोल वगैरह डाल के अपना काम चल जाता है, साफ़ कर लेते हैं, तो वहाँ पे जो है इस पेस्ट का यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे पर्पज़ के लिए जहाँ पे Mobile Repairing वगैरह होती है वहाँ पे इस तरीके का पेस्ट उपयोग किया जाता है। और गाइस ये जो है रिलाइफ कंपनी का Soldering paste है। अब आप बोलोगे कि ये Soldering paste कैसा पेस्ट है, तो गाइस जैसे liquid flux होता है, लिक्विड लिक्विड पेस्ट होता है, जैसे कि एक लिक्विड पेस्ट है आप देख सकते हैं, तो उसी तरीके से जो है ये यहाँ पे ये लिक्विड सोल्डर है। मतलब जैसे रांगा रांगा जो होता है ना अपना, आ, मैं आपको दिखाता हूँ रांगा जो अपन डेली यूज़ करते हैं। तो गाइस ये जो है यहाँ पे हमारा सॉलिड रांगा है जो हम डेली यूज़ करते हैं, वायर वाला रांगा, और ये हमारा लिक्विड रांगा है। मतलब जो इसका जो जनरल यूज़ किया जाता है वो रिबॉलिंग के लिए यूज़ किया जाता है, और जहाँ पे जो है हमें मतलब बारीक काम करना है वहाँ पे इसको डाल के जो है सोल्डर करो तो काफ़ी अच्छा जो है वहाँ पे प्रिंट बन जाता है ऑटोमेटिकली, और काफ़ी अच्छा जो है ये सोल्डर जो है काम करता है, सोल्डर लिक्विड सोल्डर बोले तो।
तो इस तरीके से जो यहाँ पे चीज़ें होती हैं। और ये तो हमारी Soldering wig है, आप जानते हैं, जहाँ पे जो है आईसी और बारीक प्रिंट होते हैं, वहाँ पे जो है इसको ऐसा अगर आप कहिए के ऊपर डाल दोगे तो जो है यहाँ पे ये रांगा जो है खींचना चालू कर देगी और प्रिंट को एकदम साफ कर देगी, तो आप आराम से आईसी वगैरह यहाँ पे उठा सकते हो। कुछ इस तरीके से यहाँ पे Soldering वायर होता है। इसकी थिकनेस जितनी ज़्यादा मोटी होगी उतना ज़्यादा ये रांगा उठाएगा, बट क्वालिटी भी मैटर करती है, अच्छी क्वालिटी का यूज़ करेंगे। ये कॉपर में होता है इसलिए बहुत अच्छे से जो है रांगा उठाने का काम करता है। सो गाइस यहाँ पे इस तरीके से जो है यहाँ पे चीज़ें होती हैं। ये छोटा विग है, अगर छोटा चाहिए तो छोटा ही मिल जाएगा, इतना बड़ा चाहिए तो बड़ा भी मिल जाएगा। वैसे जो डेली बिल्कुल लगातार Repairing करता है वो बड़ा यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से जो है यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स के अलग अलग जो है यहाँ पे Soldering iron होते हैं और उससे जुड़ी जो रिलेटेड चीज़ें होती हैं वो इस तरीके से यहाँ पे होती है। सो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को दबा के सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और कमेंट सेक्शन में बताओ कि यहाँ मैंने जो भी सवाल पूछे हैं सारा कुछ मेरे को डिटेल में बताओ, और आपको कौन सा जो है यहाँ पे कहिया अच्छा लगा वो बताओ, और आपको जो है Soldering करते टाइम कौन सी प्रॉब्लम होती है वो भी मेरे को बताओ। तो अगर कभी भी कोई इलेक्ट्रॉनिक समस्या यहाँ पे आती है तो ज़रूर से ज़रूर मेरे कमेंट सेक्शन में मेरे को बताओ, ताकि मैं आपकी जो है किसी भी समस्या को है यहाँ पे सुलझाने में आपकी मदद कर सकूँ, ताकि मेरे को भी जो है अच्छा फील हो। So thank you for watching, good bye and take care.